हेलो दोस्तों नमस्कार मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है आज मैं देखिए तुलसी माता के साधी करने वाली हूँ यह देखिए दो तुलसी मा रखी हूँ और यह उख का मंडब बनाई हूँ इसी में हम बना रही हूँ इसी पर दिपक रखूंगी तील सफेद तील चड़ाना बहुत जरूरी होता है और वाकी चीज मैं आपको बाद में दिखाओंगी अभी मैं तैयारी कर रही हूँ क्रिष्ण भगवान के साथ मैं इनका साधी करूंगी देखिए क्रिष्ण भगवान रखे हैं गव माता हैं यह अच्छे से अभी इक पर हम हल्दी लगाएंगे हल्दी का चौक बनाए हैं चौक पूर्णा जरूरी होता है तोड़ा मेरा इस बालकनी में जगह कम है इसलिए परसानिया हो रही है यह किन कोई बात नहीं मैं अच्छे से तुलसी माता को अच्छे से सजाओंगी और साधी करूंगी इनका जितना हमसे बन पड़ेगा उतना करूंगी साधी तो बहुत तरीके से होती है लेकिन मैं अपने घर जैसे करती हूं उसी तरह से आपको अभी मैं आपको दिखाओंगी तो चलिए मैं बनाना इनको सजाना स्टार्ट करती हूं देखिए दोस्तों आमने लच्मी नरायन का पाव बना दिये हैं और यह स्वास्तिक बनाए हैं और सबसे पहले मैं दिपक जलाओंगी दिपक जलाने के बादी और तुछ करूंगी हूं इस पे मैं हल्दी भी थोड़ा से डाल दी हूं हल्दी डालना बहुत जरूरी होता है इनको हल्दी बहुत पसंद है तो चलिए मैं दिपक जलाना स्टार्ट करती हूं तुलसी माता को घी का दिपक जलाना कापी अच्छा होता है इसलिए मैं सारे दिपक घी का जलाओंगी झाल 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 क्योंकि देखिए अने तुल्सी माता के घर भरने के लिए 35 खाना का बनाई रहु हूं रचा सूद से उन दोनों लोग को गट बरनन की LOOK छुज़ि angels Are the फिरमाटा के बहुती अच्छा लगता है ये पूजा करना बहुत मंदखोस हो जाता है तो सी मता के घर वरना थो काफी अच्छा लगता है यह देखिए हमने दूपाओ बनाई हुं अज लशमी नरायन के ही साधी होता है जो चुलसी माता के रूप में है लशमी जी ये देखिए ये सारे हमने इनитесь लिए भोग तयार किये हैं ये देखिए जूट पटाइटो है ये सेभ है ये अनार है लड़्डू है अगर आपको आपको पूड़ी हलुआ भी बना के चढ़ा सकते हैं, हमने नहीं बनाई हूँ क्योंकि मेरा थोड़ा तबेस सही नहीं है, और ये सिंघाडा, आवला चढ़ाना बहुत जरूरी होता है, जो मैंने चढ़ाई हूँ, ये बिश्म भागवान का प्रियफाल है, और सफेद तील देखिए, उनके लिए सबसे सोग माना जाता है, केला है, ये सारे चीज सुथनी होता है, जो हमने चढ़ा दीऊ, शुतनी देखिए ये, जो तुलसी माता रफ्की हूँ, चोटे-चोटे माला पहनाई हूँ, क्योंकि तूलसी माता पर जाते भारी लोड़ हो जाता हूँ, ये बहुत जरूरी होता है चढ़ाना, अभी मेरे तुलसी मा भी घर के पीछे ग्राउंड है, उसमें भी है, वहाँ पर भी मैं जाकर दिपक जलाओंगी, जादे कुछ नहीं करूंगी, सिर्फ दिपक जलाओंगी, सिंदूर लगाओंगी, क्योंकि दो तुलसी माता तो यहीं पर हैं लोग, ये सिंगार का समान चढ़ाया जाता है, ये अलता है, ये चूडी, सिंदूर, बिंदी, सीसा, कंगी, मेहदी, साडी भी चढ़ाया जाता है, पर मैं नहीं रखी हूँ, क्योंकि चुंदरी तो चढ़ा दी हूँ, इसलिए ये सिंगार का समान बहुत जरूरी ह होता है चढ़ाना जो मैं चढ़ाई हूं अब मैं तुलसी माता के सब पूजा पाठ अच्छे से करके और करूंगी आर्थी करूंगी गंगा जल चढ़ाया जाता है तुलसी माता को जो मैंने चढ़ाई हूं सारे जल में गंगा जल भी डाल दी हूं स्वास्तिक बनाया जाता ह पीला फूल चड़ाय जाता है और पान के पत्ता सोपाड़ी सब भी रखा जाता है नारियल भी चड़ता है पर नारियल आज नहीं मैं महा पाई हूँ जितना बना है उतना की हूँ तो देखिए अब स्रद्धा से जैसे आपके पास समान जितना ही जुट रहा है उतना ही में आप कीजिए पर स्रद्धा पुरा दिल और ये लगा करके पूजा कीजिए काफी भगवान खुस होते हैं भगवान ये नहीं बोलते हैं कि मेरे लिए इतना सब करो थोड़ा ही करो पर स्रद्धा से करो मन से करो भगवान जितना से खुस हो जाते हैं मेरे घर के सामने बहु बहुत तरह जला जाता है, काफी अच्छा लगता है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, मैं बहुत साल से ये करती हूँ, आज मेरा तभियत थोड़ा नहीं कुछ जाद ही बिगड़ गया था, इसके वज़े से थोड़ा सलो हो गई हूँ, फिर भी मैं कर रही हूँ, अज जैसे मैं आपके घर भर रही हूँ, इसे आप सभी पर ध्यान दीजिएगा, ये तुल्सी माता, जै तुल्सी माता, आपके घर में भर रही हूँ, संटि जैसे मा कर रही हूँ, आपके चल्सी माता इक अक्यान डा मिन मोझतों, ये अपके थे माता हुँ, ये ज़िर भर रही रही हूँ, झाल रही हूँ, जैसे मोगते हूँ, इसे एखिया णीजिए कर रही हूँ एंगu